तो जय हिंद दोस्तों, BSF Tradesman का फिजिकल स्टार्ट हो चुका है। बहुत ज्यादा बच्चे फिजिकल में अब की बार डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं, फिजिकल में कट रहे हैं। किन कारणों की वजह से BSF Tradesman के फिजिकल में इतने ज्यादा बच्चे Fail हो रहे हैं? अदेन दोस्तों BSF Tradesman अगर फिजिकल देने जा रहे हो तो किन बातों का आपका ध्यान रखना चाहिए जिससे आप फिजिकल हंड्रेड परसेंट क्लियर करके आओगे, उसकी सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो फिक्र क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ आपका भाई है ना, तो आपको टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। बात करते हैं BSF Tradesman के बारे में। तो देखिए BSF Tradesman टोटल दोस्तों मैं बता दूं एक सेंटर पे करीबन नहीं भी तो 600 बच्चों का अप्रोक्स बुलाया गया था, और किस सेंटर पे कम बेसी हो सकता है, बट अप्रोक्स 600 बच्चों को एक दिन में बुलाया जा रहा है BSF Tradesman के लिए। और दोस्तों उसमें कितने बच्चों का रनिंग कराया जा रहा है, क्या कराया जा रहा है, देखिए रनिंग दोस्तों मैं बता दूं BSF Tradesman का जो रनिंग हो रहा है ना, सबसे ज्यादा बच्चे जो कट रहे हैं रनिंग में कट रहे हैं और दोस्तों चेस्ट मेजरमेंट में कट रहे हैं। हाइट में बहुत कम बच्चों को काटा जा रहा है। मैंने आपको पहले ही कहा था BSF Tradesman का जो फिजिकल होता है इसमें हाइट उतना दोस्तों मैटर नहीं करता है। मैटर क्या करता है दोस्तों, मैटर आपका चेस्ट करता है और रनिंग करता है। इतना धूप में दोस्तों कॉस्टली बता दूं, जो पहला दिन 600 बच्चों को बुलाया गया था सेंटर में, अप्रोक्स 600 में से करीबन दोस्तों 250 की 300 बच्चे ही दोस्तों फिजिकल क्वालिफाई कर पाए। 300 से भी कम बच्चे थे, 280 करीबन कुछ बच्चे थे जो फिजिकल क्वालिफाई कर पाए, मतलब रनिंग क्वालिफाई कर पाए। उसके बाद दोस्तों जब चेस्ट मेजरमेंट हुआ तो उसमें दोस्तों करीबन 30 से 40 बच्चों को भगा दिया गया। मतलब सोच सकते हो किन लार्जेस्ट आकार में बच्चों को दोस्तों डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है BSF Tradesman में। और टोटल एक सेंटर की बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, करीबन 10 सेंटर की जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। 10 सेंटर में यही हाल है। डॉक्यूमेंट के तौर पे क्या लिया जाता है, मैं डॉक्यूमेंट के तौर पे आपके ओनली फॉर दोस्तों आपका आधार कार्ड और दोस्तों आपका जो एडमिट कार्ड है बस उसको लिया जा रहा है और कुछ नहीं। अगर आप एससी एसटी हो, हाइट में, चेस्ट में, ये सब में दोस्तों आपको रिलैक्सेशन चाहिए तो वो दोस्तों सेंट्रल फॉर्मेट या जेरॉक्स करके ले जाना बस, और कुछ भी दोस्तों एक्स्ट्रा नहीं मांगा जा रहा, यही सब डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है। लेकिन सबसे ज्यादा बच्चे जो डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं रनिंग में हो रहे हैं और दोस्तों चेस्ट मेजरमेंट में हो रहे हैं। तो देखिए अगर आप BSF Tradesman का फिजिकल देने जा रहे हैं तो सबसे पहले एक दिन पहले सेंटर पहुंचो। जो आपका एक दिन पहले दोस्तों लाइट खाना खाओ, हेवी खाना मत खा लेना, भर पेट खा लेना, जब सुबह डाइजेस्ट नहीं होगा, जब रनिंग करोगे तो लैट्रिन लगेगा, दिमाग घूमेगा, ये सब करो, तो ये सब मत करना। हल्का खाना खाना, रनिंग करने जाना। और जब आप BSF Tradesman का रनिंग करने जाओ उससे पहले दो रसगुल्ला खा लेना, रात को खरीद लेना, टिफिन में रख लेना, दो रसगुल्ला खा लेना। दो रसगुल्ला खाने से जो हम लोग हाँ, सांस फूलने लगता है <laughs> सांस फूलने लगता है, तो ये आपका सांस फूलने की थोड़े से दोस्तों कम हो जाएगा। बट ऐसे प्रैक्टिस जिन्होंने नहीं किया उसका सांस तो फूलना ही है, बट जितना लार्जेस्ट आकार आपका सांस अभी फूलता है उतना नहीं फूलेगा, क्योंकि शुगर की मात्रा बढ़ जाती है तो रनिंग करने में और थोड़ा स्टेमिना आता है। इसलिए लोग कहते हैं कि रनिंग से पहले मीठा खा के जाना चाहिए, चाहे गुड़ हो गया, चाहे आपके रसगुल्ला हो गए, चाहे कुछ भी ऐसा मीठा चीज जिसको खाने के बाद दोस्तों आपका स्टेमिना थोड़ा सा शुगर मात्रा बढ़ जाएगा तो आप जल्द थकोगे नहीं, थोड़ा स्टेमिना और ग्रोथ होता है। ये एक प्लस पॉइंट है। तो ये आपको खा के रनिंग करना है। चेस्ट के लिए दोस्तों आपको डायमंड पुशअप लगाना है। देखिए नॉर्मल पुशअप में चेस्ट नहीं ग्रोथ होता है, बहुत ही ज्यादा कम ग्रोथ होता है, लेकिन चेस्ट जो सबसे ज्यादा ग्रोथ होता है वो किसमें होता है, तो डायमंड पुशअप में होता है। तो आपको डायमंड पुशअप लगाना है, वो भी दोस्तों इस टाइप का पुशअप लगाना है। डायमंड पुशअप करीबन नहीं भी तो पचास पचास बार लगाना है। आप आराम से दोस्तों मैं बता दूं चेस्ट आपका इतना हो जाएगा ना कि उसका बाप भी नहीं काट पाएगा, वो क्या काटेंगे, आपका चेस्ट में कोई आपको नहीं काट पाएगा। लेकिन आपको डायमंड पुशअप मारना है और पूरा दोस्तों तगड़ा होकर रहना है, हार नहीं मान। देखिए जब आप तगड़ा होगे ना तब दोस्तों क्या है फिजिकल और अच्छा दे पाओगे। और देखिए फिजिकल जो होता है ना वो दोस्तों मैं बता दूं ऐसे रनिंग से नहीं होता, फिजिकल होता है मन से। और अगर आप बीएसएफ की टेस्ट में की तैयारी भी करते हो, बता दूं देखिए फिजिकल के साथ साथ आपको एग्जाम की भी तैयारी करनी है, तो एग्जाम की तैयारी में दोस्तों पूरी पूरी आपकी मदद कर देगा चक्षु पब्लिकेशन का ये बुक, जो कि दोस्तों BSF Tradesman का एक बेस्ट बुक साबित हो सकता है। इसमें दोस्तों बहुमूल्य आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, जो कि दोस्तों Hindi के, रीजनिंग के, English के और दोस्तों जीके, जीएस, ये सबका दोस्तों क्वेश्चन इस बुक में आपको अवेलेबल हो जाएगा। इस बुक का जो पैटर्न है दोस्तों लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर बनाया गया है और ये आपके सिलेक्शन में पूरी पूरी मदद कर देने वाला है। चक्षु पब्लिकेशन का ये बुक, ये दोस्तों आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, ऑफलाइन भी मिल जाएगा। इस बुक को आप परचेस कर सकते हो और अपने सिलेक्शन को पक्का कर सकते हो BSF Tradesman में। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि अगर हम लोग BSF Tradesman में फिजिकल क्वालिफाई कर जाते हैं तो हमें कितना टाइम मिलेगा सफिशिएंट एग्जाम के लिए। तो ज्यादा टाइम हमें नहीं मिलेगा, एक से लेकर दो महीना तक ही हमें एग्जाम के लिए मिलेगा, उससे ज्यादा टाइम नहीं मिलने वाला। तो अपनी तैयारी को जबरदस्त रखना है। फिजिकल दोस्तों मैं बता दूं BSF Tradesman का फिजिकल चाहे कुछ भी, एक स्ट्रेटेजी के साथ दौड़ना है। स्ट्रेटेजी क्या है तो मैं बता दूं, देखिए 2.5 किलोमीटर आपको नहीं भी तो 11 से लेकर 12 मिनट के अंदर कैप्चर कर लेना है। अगर इतना दोस्तों आप कर लेते हो 2.5 किलोमीटर, उसके बाद दोस्तों आप आराम से भी आओगे ना धीरे धीरे भी, तो आप 24 मिनट में आराम से फिजिकल क्लियर कर दोगे। ये स्ट्रेटेजी के साथ मैं भी रनिंग करता हूँ, चाहे दोस्तों एसएसजीडी का रनिंग हो चाहे TRADESMAN का रनिंग हो, मैं आज तक कभी 5 किलोमीटर के रनिंग में कभी भी डिस्क्वालीफाई नहीं हुआ। अगर प्रैक्टिस नहीं भी किया है ना, मैंने 10 दिन प्रैक्टिस किया है तो मैं आराम से मार लेता हूँ, क्योंकि मेरा एक स्ट्रेटेजी होता है कि 2.5 किलोमीटर कुछ भी करके हमको ग्यारह मिनट से लेकर बारह मिनट के अंदर कैप्चर कर लेना है। इतना दूर में अगर हम कैप्चर कर लेते हैं तो हम आराम से और 2.5 किलोमीटर अगर धीरे धीरे भी आएंगे तो हमारे पास एक सफिशिएंट टाइम होगा, तो उस टाइम में हम आराम से दोस्तों फिजिकल क्लियर कर पाएंगे, हमें कोई भी रोकने वाला नहीं होगा। तो ये स्ट्रेटेजी के साथ आप भी रनिंग करना BSF Tradesman में। अगर आपका फिजिकल बाकी आपका चल रहा है तो आपका पूरा पूरी दोस्तों 100% सिलेक्शन हो जाए, किसी का बाप नहीं रोक सकता है। और चीज, सांस फूलेगी, थकान होगा, लेकिन रुकना मत। अपने बाप माँ को याद करना, उस मेहनत को याद करना जो आपने रात दिन किया है फिजिकल के लिए, पढ़ाई के लिए, उस चीज को याद करना, मेहनत करना, क्योंकि इंसान का जो मेहनत होता है ना वो कभी भी खाली नहीं जाता है। जब दोस्तों किसी चीज को आप पूरी शिद्दत से चाहते हैं ना तो पूरी कायनात लग जाती है आपको उसके मिलाने के साजिश में, तो आपको आपका लक्ष्य मिलेगा। बस मेहनत मत छोड़ना, हार मत मानना। हार मान गए तो फिर जिंदगी में कुछ नहीं करो, हारना मत। तुम एक योद्धा हो, अपना योद्धा वाला सिस्टम को याद करना, हार मत मानना, कुछ भी हो जाए अच्छे से फिजिकल देना और 100% सिलेक्शन लेके आना। डायमंड पुशअप मारना, रनिंग से पहले रसगुल्ला खा लेना, उसके बाद दोस्तों आप रनिंग करने जाना और डेफिनेटली 5 किलोमीटर रनिंग आराम से आप क्लियर कर लोगे। हाइट इतना दोस्तों हार्डली मेजरमेंट नहीं किया जा रहा, ज्यादातर दोस्तों बच्चों को काटा जा रहा है वो चेस्ट में काटा जा रहा है। चेस्ट अब डायमंड पुशअप मारे ग्रोथ कर लेना, आपका 100% सिलेक्शन हो जाएगा BSF Tradesman में। इसके रिलेटेड और भी आपका कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसे इन्फॉर्मेटिव के साथ। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। बस चाहते इतना ही कहना चाहूंगा कि देखिए दोस्तों, हार मत मानना लाइफ में, युद्ध आते रहता है, एग्जाम आते रहते हैं, फिजिकल आते रहते हैं, बस आप दोस्तों आखिरी दम तक लड़ते रहना, जब तक आपका उम्र है हार मत मानना। एक फौजी की तरह बनना, कमांडो की तरह। ये पता है कि शरीर खत्म हो चुका है, प्रैक्टिस कर करके लड़ लड़ के टूट गया है, लेकिन दिमाग हमारा सबसे बड़ा हथियार है। जिस दिन जब तक हम दिमाग से नहीं हारते हमें कोई भी नहीं हरा सकता है। शरीर तो आज नहीं तो कल थक ही जाता है, लेकिन दिमाग सबसे बड़ा हथियार। तो इस हथियार को यूज करना, कभी भी हार मत मानना। डेफिनेटली आप फिजिकल क्वालिफाई करके आओगे 100%। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसे इन्फॉर्मेटिव। भारत माता की जय, वंदे।